हालो एंड वेल्कम टू टीवी का पटाका यहाँ पर हम आपको देते हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार से जुड़ी हर खबर दोस्तों आचुका है होली का तेवहार और ऐसे में सवी और इशान भी आ गए हैं नस्दीक वेल दूर हो गई है इशान की जिन्दगी से रेवा क्योंकि सवी और इशान कर बैठेंगे एक दूसरे से अप्यार होली के बाद भांग के नशे में हो जाएंगे एक इशान और सवी क्या होने वाला है और किस तरीके से सुरेखा की चाल खुद सुरेखा पर ही उल्टी पढ़ने वाली है चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चानल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें और बैल आइकन को भी आप जरूर दबा दें दोस्तो सीरियल गुम है किसी के प्यार में में अभी यहां पर जो सुरेखा है वो सभी को भांग पिला देगी उसको यह लगेगा कि सभी को भांग पिलाऊंगी वो बत्तमीजी करेगी और फिर में धक्य मार कर उसे घर से निकाल दूँगी लेकिन उसे नहीं पता होगा कि वही भांग इशान भी पी लेगा सवी गिलास को साइड में रखेगी और इशान आकर उस गिलास को उठा कर पी लेगा अब जब इशान उस भांग को पी कर रखेगा तो वही गिलास प्यार में रेवा पी लेगी बस फिर क्या है तीनों ही भांग के नशे में पूरी तरीके से चूर हो जाएंगे और जब ये चूर हो जाएंगे तो यहाँ पर सवी और इशान एक दूसरे के करीब आ जाएंगे जी हाँ बहुत ही रोमांटिक मोहल होने वाला है शो में अच्छा खासा रोमांस आपको देखने को मिलेगा और उसी के बाद शो में बड़ा ट्विस्ट भी आएगा क्योंकि जल्द ही सवी हो जाएगी प्रेगनेंट वेल दोस्तों कितने एक्साइटेड हैं आप इस ट्विस्ट को देखने के लिए सवी की प्रेगनेंसी देखने के लिए इशान और सवी के बीच की नजदीकियों को देखने के लिए हमें कमेंट्स में आप जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें